वाइज के वाली वीडियो में हम इसी पीट्रॉन के बेस्बट्स फ्यूड के एक अंबोक्सिंग और एक डिटेल रिव्यू देखने वाले हैं आए सबसे पहले सके अंबोक्सिंग देख लेते हैं यहाँ पर पीट्रॉन ने अपनी पैकेचिंग थोड़ी से चेंज कर दिया है लेकिन अभी भी पैकेचिंग उत्ती बड़िया नहीं कर दिया है जैसे मीवी की और बोल्ट ओडियों की रहती है और बटर हो सकती थी अब यहाँ पर सीधम बोक्स को ओपन कर लेते हैं इसकी फॉयल को गट करते हुए बोक्स को ओपन करने पर सबसे पहले अंदर साइड हमें यह एक कार्ट देखने मिल जाते हैं जिसके पीछे की साइड है यहाँ पर हमें दो क्यूवार कोड दिये गए हैं एक से आप यूजर मैनुवल देख सकते हैं दूसरे से अपनी वरेंटी क्लेम कर पाएंगे इसकलाब अंदर की साइड अगर हम देखे तो हमें यह एरफोंस का केस दिखने मिल जाता है फर्स्ट इंप्रेशन में काफी यूनिक सा लग रहा है नथिंग यह एरफोंस के जैसा लग रहा है कैस कलेट पूरा ही ट्रांस्पेरेंट्ब और इविन नीचे के अधित में भी कंप्ल्ट ट्रांस्पेरेंट प्लस्ट इसके अधिर काभी साही दिया हुआ है इधर पर जो प्लस्टिक शूलिटिल लाऑर ही है इंबं फिनिशिंग भी स्मूध है बस इसमें मुझे एक disappointment लगी कि इसकी actual true wireless earphones हैं उसमें कोई भी different design या फिर transparent plastic कुछ भी use नहीं किया है एकदम simple से ही हैं इन earphones की उखर हम fitting को comfort की बात करें तो यहाँ पर मुझे थोड़ी से दिक्कत लगी आपको canal design इसमें देखने मिल जाती है और इसकी fitting मुझे बिल्कुल भी सही नहीं लगी और इसकी वज़े से uncomfortable भी थोड़ा सा feel हो रहा था मैंने ऐसे 15-20 मिनिट यूज़ करा और अपने मही कानों में थोड़ा सा irritation और हलका सा faint लगने लगा हलाकि यह fitting and comfort to individual to individual differ हो सकता है लिकिन मेरे तरफ से fitting and comfort में यह बिल्कुल भी सही नहीं लगे यहाँ पर इन earphones के अरम sound quality की बात करें तो यहाँ पर आपको for the price sound quality अच्छी देखने मिल जाती है vocals clear दिये गया है और काफी loud आवाज आपको सुनाई दे जाएगी bass थोड़ा से कम लगा और troubles भी थोड़े से जादा better हो सकते थे लेकिन अगेन यही कहूंगा कि 1000 रुपे के हिसाब से सही है और movies देखने में आपको कई भी issue नहीं रहेगा और अगर आप एकदम heavy bass lover नहीं है तो फिर गाने सुनने में भी आपको बराबर मजा आएगा और अगर आपको heavy bass वाली earphones चाहिए तो same pricing पर better earphones available है अगर हम माइक की बात करें तो mic quality यहाँ पर आपको average देखने मिलती है और इस pricing पर true wireless earphones के mic उत्ते बढ़ या नहीं रहते हैं कि आप उसमें calling वगयरा कहीं भी ले पाएं तो ऐसा ही इसमें भी है इसमें calling मुझे रहेंगे तो कुछ इस तरी के audio quality आपको सुनने को मिली जाएगी इसकी battery life की बात करें तो average देखने मिल जाती है brand 25 hours mention करता है even मुझे तो brand की claim भी थोड़ी सी कमी लगी क्योंकि आज कल competitors तो काफी जादा battery life देने लगें लेकिन इस्टिल उतनी जादा कम भी नहीं है कि आपको कोई परिशानी हो day to day usage में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी एक बार चार्च करेंगे आप और अगर नॉर्मली यूज करते हो चार पाश दिन एजली चल जाएगी case के साथ इन इयरफोंस के कर हम gaming की बात करें तो यहाँ पर आपको gaming experience अच्छा दिखने मिल जाता है surround type effect तो अच्छा समझ में आता है बस दिक्कत अगर आपको आईगी तो latency में आ सकते है थोड़ी बहुत लेकिन मुझे realme 7 pro में टेस्ट करने पर latency का में भी जादा कोई issue नहीं लगा ओके तो at last final verdict में मैं यह कहूंगा कि यह earphones काफी बढ़िया है देखने में और बाकी चीजों में average type है तो जो भी इन इयरफोंस को purchase करने के सोच रहे थे वो try कर सकते हैं design wise तो सच में काफी बढ़िया है और लेने से पहले यह बात बस याद रखना कि इसमें कोई भी extra heavy base नह अगली आरफों शायद आपके लिए अच्छे नहीं है क्योंकि इसमें base extra भी तो नहीं है लेकिन ठीक ठाक दिया गया है और आज की वीडियो में सिफ इतना ही अकर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजेगा थोड़ी दा पसंद आई हो चैनले को सब् अगली आप Сबस्ते हो वीडियो को वीडियो में सेधी सबस, वीडियो को की लिए प्हें हो वीडियो के लिए है ईतना ही क Cassnais, 5 वीडियो, वीडियो, ब्सक्राइब, क्यूे है ख cabeça अबस्क्टार्य को सब्स, 6ूँेम् गु争 बःू है ग्हाम्हीं की और आई है के अगल ब